Hello friends, welcome back to my channel HR tech. और आज की इस वीडियो में हम कुछ पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे जो ESI से रिलेटेड हैं और जो कंपनी और कर्मचारी दोनों के लिए जरूरी हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, जो आपका इंश्योरेंस नंबर रहता है वो आपका लाइफ टाइम वैलिड रहता है। ऐसा नहीं है कि अगर आपका ESI नंबर जनरेट हुआ है तो वो दो या चार या पाँच साल के लिए वैलिड रहता है, वो आपका लाइफ टाइम वैलिड रहता है। वो डिपेंड करता है आपके ऊपर। जब आप कोई कंपनी चेंज करते हैं और नई कंपनी ज्वाइन करते हैं तो आप कोशिश करिए कि अपना पुराना ESI नंबर कंपनी को दें। इससे क्या रहेगा, जो आपका पुराना ESI नंबर पे जो पैसा जमा हुआ है उसका बेनिफिट आपको अपने करंट कंपनी में जब आप काम करोगे वहां पे मिलेगा। अदरवाइज अगर आप नई कंपनी में नया ESI नंबर जनरेट करवा देते हैं तो पुराने ESI नंबर पे जितना भी पैसा जमा हुआ है वो सब वेस्ट हो जाता है। तो ये दोनों की रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, कर्मचारी की भी और कंपनी की भी। कर्मचारी को अपना ESI नंबर कंपनी को देना चाहिए। अगर बाई चांस कर्मचारी भूल जाता है अपना ESI नंबर देना तो कंपनी के एचआर को पूछना चाहिए कि क्या आपका कोई पुराना ESI नंबर है, अगर है तो आप उसको मेंशन कर दीजिए, सो that जो बेनिफिट है वो कर्मचारी को मिल सके। तो फ्रेंड्स आप ध्यान रखें, इन फ्यूचर अगर आप कोई कंपनी चेंज करते हैं और आप ESI के Member हैं तो अपना पुराना ESI नंबर आप कंपनी को दें, ठीक है। और सेकंड पॉइंट की हम बात करते हैं। सेकंड पॉइंट आप देखेंगे, अभी कोई रिसेंटली एक अपडेट आया है ESI में। पहले क्या रहता था, अगर आप कोई कंपनी ज्वाइन करते हैं तो आपका ESI नंबर एक महीने, दो महीने या तीन महीने बाद तक जनरेट होता है और सप्लीमेंट्री डाल के आपका कंट्रीब्यूशन डाल दिया जाता है। बट अभी क्या है, अभी आपका जो, अब जैसे ही आप कंपनी ज्वाइन करते हैं विद इन टेन डेज में आपका ESI नंबर जनरेट होना चाहिए। और अगर आपका ESI नंबर पुराना है तो दस दिन के भीतर भीतर उसको लिंक करना पड़ता है कंपनी को। अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो बाद में आपका जो ESI में डेट है वो चेंज हो जाएगी और उस महीने का जो कंट्रीब्यूशन है वो आपका सबमिट नहीं होगा। और कंपनी जो कंट्रीब्यूशन सबमिट करती है, पहले क्या रहता था, अगर आपने इस महीने ज्वाइन किया, कंपनी दो महीने बाद भी आपका कंट्रीब्यूशन जमा कर सकती थी, बट अभी ऐसा नहीं है। आफ्टर फोर्टी टू डेज के बाद कंपनी आपका उस मंथ का कंट्रीब्यूशन जमा नहीं कर पाएगी। तो जब भी आप ज्वाइन करते हैं आप अपने एचआर को बोलिए कि ये मेरा ESI फॉर्म है और मेरा ESI नंबर जनरेट कर दीजिए, या आपका पुराना ESI नंबर है तो आप कंपनी को बोलिए कि ये मेरा ESI नंबर लिंक कर दीजिए। तो अभी टेन डेज की ही वैलिडिटी है। थर्ड वन, अभी आपको पता होगा फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी से ESI नंबर अगर जनरेट करना है कंपनी को या आपका ESI नंबर पुराना लिंक करना है तो दो चीज़ें मैंडेटरी कर दी गई हैं, एक आपका मोबाइल नंबर और दूसरा आपका bank account detail. Bank account detail में आपका अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड मैंडेटरी है। तो जब भी आप कोई कंपनी ज्वाइन करते हैं तो सबसे पहले आप जो ESI फॉर्म फिल करते हैं उसके ऊपर अपना मोबाइल नंबर और आई अपना बैंक अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड उस पर मेंशन करें, सो that आपका जो ESI नंबर है वो आसानी से जनरेट हो जाए। अगर पुराना ESI नंबर है तो वो लिंक हो जाए। और ये कंपनी की भी रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, जब कोई बंदा ज्वाइन करता है और वो ESI का Member है तो कंपनी को कंफर्म करना चाहिए, एम्प्लॉय से उसका मोबाइल नंबर मेंशन करवाना चाहिए और उसका बैंक अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड उस पर फॉर्म वन पे मेंशन करवाना चाहिए। पहले ये सब मैंडेटरी नहीं था, पहले आप जो सिंपल फॉर्म वन फिल करते थे, अपना नाम, father name, date of birth, joining और अपना एड्रेस डाल के ये आपका ESI नंबर जनरेट हो जाता था। बट अभी ये दोनों चीज़ें मैंडेटरी कर दी हैं, आपका मोबाइल नंबर और बैंक अकाउंट डिटेल।
बैंक अकाउंट डिटेल में आप अगर कैंसिल चेक अटैच करते हैं तो दी बेस्ट है, अदरवाइज आपको अकाउंट नंबर मेंशन करना है और आईएफएससी कोड मेंशन करना है। And the last one is, अगर आपका मोबाइल नंबर आपके ESI नंबर में लिंक्ड है और वो ESI नंबर आपको याद नहीं है तो उस केस में आपका एक ओटीपी जाता है आपके मोबाइल नंबर पे, वो ओटीपी आपको अपने एम्प्लॉयर को बताना पड़ता है सो दैट आपका जो नया ESI नंबर जनरेट हुआ है उसमें आपका मोबाइल नंबर लिंक हो सके। या इस केस में ऐसा भी हो सकता है कि जो मोबाइल नंबर आप दे रहे हैं कंपनी को वो मोबाइल नंबर आपकी फैमिली में नहीं, फैमिली में किसी ने यूज किया हो, आपके मदर फादर या ब्रदर ने ESI में, तो एक मोबाइल नंबर दो जगह पे शो होता है। उस केस में या तो कोई आप दूसरा मोबाइल नंबर दे सकते हैं या उस मोबाइल नंबर पे जो ओटीपी जाता है वो ओटीपी आपको कंपनी को बताना होता है सो दैट आपके इस ESI नंबर में आपका मोबाइल नंबर लिंक हो सके। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो, वीडियो थी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.